हेलो ट्रेडर्स एंडलकुम तुदा स्टूडियो में एंसी सी कौच के दिन हम ट्रेट कर रहे हैं कल के सेशन में हमने अपने पब्लिक टेलिग्राम चैनल पर मौनिंग में शेयर कर दिया था कि कल के सेशन में कोई भी ट्रेट एक्जिक्यूट नहीं करें इसने मौनिंग में ही यहां तक 1% का अप और फिर से डाउन ऐसे देखा जाया अप और डाउन मिला करके डिर्ट 2% का मुव्मेंट मिल गया था हम लोगों को जो है चल नहीं कर दिया था अब इसके बाद में 915 की कैंडल को ब्रेक करने के बाद नीचे इतना गिर जाना यह एक गिर गया वह लगवाथ इससे हम लोग एक चीज यह देख सकते हैं से एकोलोजी के लेवल पर कि कई बरह ऐसा होता है हम लोग ट्रेड एक्जिक्यूट करते हैं या इवन एनलसिस करते हैं एनलसिस कर लेने के बाद में वह स्टॉक नीचे चला गया बट हमारे अनलसिस थी इसका जस्ट अपोजेट के प्राइज हमारा अपसाइट की तरफ चला जा और अनलसिस थी डाउंसिस थी तो उसमें रीग्रेट नहीं करना होता है कि हमने अपने अनलसिस की तो यह स्टॉक मीचे गरिया आपकी अपसाइट में थी अब अगर मार्केट उस चीज को मानती है मार्केट भी अगर अपसाइट की तरफ जाएगी तो हम लोग ट्रेट करते हैं अदर्वाइस नहीं करते हैं इसमें वॉल्म्स की मदद मिल जागी आज के वीडियो में वॉल्म को लेकर के थोड़ी बहु दिसक्शन करेंगे विकॉस एक वीडियो हमने भी लास्ट है अभी इससे पहले जो ट्रेट हमने एंडर के तो वह भी हमने सेल साइट का है ट्रेट एक्जेक्शक्यूट किया था और आज भी जो ट्रेट किया है क्योंकि अभी देखे पोजिशन में चल रही है इसके अंदर हम एक्जिटन हुए ऑने की इसक्शन का दो हमारे टार्ग तो भी इसको hold ही कर रहा है price इसको login कर लेते हैं तो अर्डी लॉग इन है position या order position book में चलते हैं position book में देखिए अभी इस वक्त 8000 इसको एक बार refresh कर लेते हैं 8200-7800 कर रहा है profit and order book में देखिए stop loss हमारा market price 154.50 यह करीब 70-80 पैसे का stop loss लगा हुआ है 153.70 पर इपनी entry है so position चल रही है करीब इसने 12-13000 रुपए के आश्रास का profit दिखाया होगा जब price हमारा नीचे की तरफ आया bounce मिला आप side की तरफ चला गया कोई रही नहीं जितना market को देना होता है वह देगी होता है आप चाहें जो करें कर दो कल हमने HL को trade नहीं किया अब हम यह सोच लें या हम यह मान करके बैट जाएं कि हमारी analysis तो गलत ही थी हालां कि market ہी सही होती हम हमेशा खलत होते है market जो करते हैं वही सही होता है हम यह नहीं कह सकते कि मेरी analysis थी HL को नहीं trade करने हैं और HL इतना गिर गया market ही सही है हम गलत है उस चीज़ को अब हमें फिर से ready analysis करने होगी कि हम कहाँ पर क्या mistake हम नहीं की ये चीज़ें अलग है और इसका ये दूसरा point of view होता है कि हमने तो analysis किया था इसको कि हमें trade नहीं करना और market इतनी चल गई अब क्या करें अब इसी को ले करके negative thinking समारे मन में चलने लगें सो ये चीज़ें अच्छी नहीं होती हैं ये हमारे trades को impact करती है negative way में नहीं चला है stock कोई बात नहीं हम उसको rain analysis करेंगे और उसमें सुधार करने के कोशिश करेंगे जबरजस्ती नहीं होता है कि अगर market को नीचे गिरना है और वो ऊपर चला गया तो हम इसके लिए regret करने लग करते हों दिखाए पड़ी कि तो हम trade करेंगे और वालूम को लेकर के आज के session में जो भी चीज़ें बताएंगे उसको बहुत ध्यान से और इत्मिनान के साथ समझने की कोशिश करना और यह किसी भी stock में अप लगा दो किसी भी segment में लगा दो nifty bank nifty mcx stocks future options करना उसमें भी ल करोगे हमेशा लॉस करोगे तो पहले profitable होना है उसके बाद में जाकर options trade करने है जब तक profitable नहीं हो equities के उपर practice करो equities को master करो equities पर price actions को समझो अभी आगे हम बढ़ते हैं आज का पूरा focus रहेगा वो volumes को include करके price actions को समझने के ओपर रहेगा कभी भी किसी भी stock के अंदर आप upside के तरफ देखो के volumes increase हो रहे हैं increase हो रहे है increase हो रहे है बट आप देखोगे कि price भी अपनी ranges नहीं छोड़ता कभी इस तरह से इसके अंदर के movements इस तरह के भी price actions बनेंगे कि एक आपके कोई बड़ी सी candle बन गए और इसके अंदर ही आपका price travel कर रहा है बट volumes आप देखोगे कि लगातार increase हो रहे हैं फिर से volumes कम हो गए फिर से increase हो ग रहे हैं तो resistance के break हो जाने के बाद में हमें बाड़ा move मिलता है और अगर price हमारा supports को break कर देता है because यह चीज़े होती है कि अगर कहीं resistance लग रहे हैं तो supports भी लग रहे हैं इस तरह से और maybe यहीं से नीचे की तरफ गिर जाए यह आपको trap भी करती है और यह आपके friends भी है यह आपकी मदद भी करती है volumes जरूरी यह है कि आप इसका use कहां पर और किस तरह से कर रहे हो और इसके just आप opposite आज़ो जब भी आपको लगए कि volumes आपकी गिर रहे हैं कम हो रहे हैं तो कम होती हुई volumes का मतलब क्या होता है highs volumes आपके कम हो रहे हैं इसका मतलब यह कि price आपका जहां पर भी अगर यह upside में जा रहा है अप में तो यहां पर order flows कम हो रहे हैं अगर आपका price support पर है और volumes लगातार कम हो रहे हैं तो मतलब कि price आपका weak हो रहा है price आपका नीचे तो गिर रहा है बट इसके अंदर जो strengths है वो कम है एक जो इसका अगला sense बनता है वो यह होगा कि volumes आपकी कम हो रहे हैं बट price भी आप देखोगी कि कहीं नहीं जा रहा है वो सिर्फ रुक रहा है वो एक range के अंदर ही price पूरा बंधा बंधा सापका रहेगा resistance point अगर price आपका reject हो रहा है और दूसरा अपना support point अगर आपका price support ले रहा है volumes नीचे जा रहे हैं और price आपका इस तरह से box के अंदर travel कर रहा है आप याद रख लो जिस तरह से volumes upside की तरफ जा रहे हैं थी और इसने strength create की थी trades के chances ज्यादा मिलते हैं क्योंकि price अगर resistance break करेगा तो movement आपको date 2% का movement intraday session में एक दिन में मिल सकता है और यही चीज इन में भी होती है अगर volumes नीचे की तरफ तूटी या फिर upside की तरफ गए जो price है आपका तो यहाँ पर भी आपको date 2% का move एक दिन में मिलता है अगर सही ज दिन में को समझवनीा आता है volumes के breakout है क्या volumes कम गोगए अगेन कम फिर से कम हो गए यह क्या यह तो बढ़ गये लें इससे वपर नहीं निकली, मतलब क्या volumes to increase हो नहीं रही है ठीक है breakout के जैसे ही price जैसे ही अ कोई बार किसी भी पर्टिकुलर टाइम फ्रैम की कोई भी एक बार volume की अपनी last form होयी volume से ज्यादा की quantity के साथ में form हो जाती है तो यह एक तरह से volume का breakout होता है फिर से volume कम थी इसके next session में volume फिर से increase हो गए यहां पर वोल्म के breakout हो गया हो सकता है यह जो points बन रहे हो है यहां पर प्राइज अपना को support कर रहा हो या फिर resistance कर रहा हो और इसके बाद में अच्छानक से एक volume बड़ी volume आ गये देखिए होता क्या है कि यहां पर प्राइज में कोई भी अपना अगर एक particular इसाइट की तरफ रह सकते हैं कुछ समय के लिए आपको अचा टार्गेट दे सकते हैं क्योंकि प्राइज अपने चाप्राइज को अपनी अपनी सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर रहा है यहां पर और वोल्यम्स लगाता है इसी तरह से आपका अपसाइट की मुवमेंट्स देखाता है अभी समझ में आ कि वॉल्म्स की ब्रेक आउट होते कैसे यह तो बात होगे देखे अब आज जाएंगे हम लोग निसी को लेकर कि क्या थी क्यों बुलिश स्टॉक के अंदर में शॉट सिलिंग की क्या रिजन था क क्यों इतने कॉंपरेंट थे कि हम लोगों ने एंसी से को फिर शॉट ही कर दिया था सी यह तो देखे ग्रीन केंडल बन गई थी थी थाउसन को बारह हजार कर प्रॉफिट हम लोगों को देखा है था वो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस कहिए या डिस्रेक्शन बोलिए जो अ हमें मार्केट देगी वो ले करके यहां से निकलना पड़ेगा हम कोशिश है करते हैं लाइव मार्केट में जब ट्रेट वगरा वापस दिखेटाइस हो गया जब ट्रेट वगरा चल रहे होते हैं तो उसमें ज्यादा कुछ इधर उदर ध्यान ना भटके मन ना जा बिकॉ बड़े लॉस भी में शुरुआत में सिर्फ अपनी चोटी चोटी घल्टियों के विजए से जहले हैं और आज का तो आप रिज़र देखे रहो तेरह जार का प्रॉफिट बारा तेरह जार का प्रॉफिट दोहजार में बचा अब गुरुप डिसकुशन था कल जो क्लासे बड़े घल्टि शाम को उनसे बने बोला था कि कुछ एक पॉइंट से जो कि लाइव मार्केट में समझ वाएंगे तो लाइव मार्केट में उसको समझाने की कुशिश करेंगे तो बस वह होता रहां सीजी बिल्कुल ध्यान से निकल गया ना हम उसको मोबाल पर ही मॉनिट शेहजार हो गया अब जाने दीजिए जो चल रहा बार बर इसको नहीं देखेंगे एंड डेली टाइम पर आजाएगे बननी चाहिए इसके अंदर रेट केंडल ही बननी चाहिए ग्रीन आसार नहीं लग रहा है बनने के कि क्लोजिंग इसके रेट में हम यह देख रहे थे क डेली टाइम फ्रेम पर इसके अंदर रेट केंडल ही फॉर्म होनी चाहिए इसका एक एक एकस्पेक्टेड रेस्टेंस पॉर्ण तो मौनिंग में लोग नहीं निकाल लिया था अब यहां पर देखें क्या हुआ सिर्फ वॉल्म वॉल्म से आप पड़ों क्या लग रहा है वॉल्म नीचे जा रहे हैं वॉल्म कम हो रहे हैं बर देखें यहां पर भी वॉल्म के ब्रेकाउट यहां पर भी वॉल्म के ब्रेकाउट यह लगा था नीचे एक तरफ और यहां पर देखें वॉल्म के ब्रेकाउट आप देखो कि जब जब वॉल्म के ब्रेकाउट में है price ने किया क्या है अगर ये एक range के अंदर है तो इस range में क्या activities हो रही है इस चीज़ को समझो अगर आप ये चीज़े clear कर लेगे ना इन चीज़ों को understand कर लेगे तो बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाएंगे हलाएं कि इसके बाद में कुछ points हैं जो कि आपको add-on करने पड़ते हैं अब यहाँ पर सीधे आप price को लेओ देखिए यहाँ क्या हो रहा है जैसे कि ये वाली candle है हमने इसका high just इसका high महाँ देखिए high के बाद में हो क्या रहा है volumes के through तो चलिए हमें पता चल रहा है कि volumes के breakout हो रहा है बड़ प्राइस क्या कर रहा है आपने supports को protect कर रहा है ये अगर इस candle के high इस support ले ले तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है breakout प्राइस ने upside की तरफ closing की आगेन देखिए यहाँ पर breakout इस वाली candle के उपर market निकली फिर से कहाँ पर breakout हुए है ये वाली आगेना वापस से देखिए प्राइस आपका आपके support परागा और volumes increase हो गई मतलब कि यह support है यह तरह का support point है volumes देखिए increase हो रहे है और प्राइस का जो movement आप देखोगी यह upside की तरफ के है कुछ इस तरह से और फिर से देखिए volumes के breakout हो गया प्राइस आपका upside की तरफ चला गया एक heavy volume के साथ प्राइस ने breakout कर दिया वापस से देखिए next session में यहाँ पर volumes आई है और प्राइस ने फिर से एक upside का movement दिखाया और volumes कम हो गया अब देखिए यहाँ से जो market नीचे गिरना शुरू की है तो यहाँ पर volumes के breakout हुए फिर से breakout हुए और प्राइस हमारा नीचे आगए अब हुआ क्या यह जो candle थी है हमारी एक अगस्त की candle इस candle का आप सारी ड्राइंग साथ ने remove कर दिया है इस candle का जस्ट हम low मा कर ले और इस candle का low हमारे लिए बन जाता है एक resistance point resistance क्यों बनेगा यह बहुत strong support है और इस support को market ने heavy volume के साथ में नीचे की तरफ ब्रिक किया था यहाँ पर और आज हमें price कहा मिला है नीचे के दिशा हमें opening कर देने के बाद में इसने upside की तरफ जाकर कर यहाँ पर हमें दिया अपनी entries के confirmations और यहाँ से market see देनीचे और इसने अच्छा खासा target हम मार्निंग में दिया अभी भी देखे कुछ confusion होगा कि यहाँ पर किया क्या यह candle उपर इस candle का high low volumes समझ में नहीं आया होगा हो सकता confusion होगा सा इसको फिर से clear की जाए हमने क्या कहा भी आपसे कि volumes इस तरह की है और price आपका उपर की तरफ जा रहा है तो जरूरी नहीं है कि price आपका strong हो वो reject हो सकता है वो resistance ले सकता है हमने क्या किया wait हमने यहाँ पर wait किया कि यह वाली जो candle है अगर इस candle का low हमारे लिए कोई एक support बनता है तो कल के session में marketing नीचे की तरफ आगर के closing कर दी थे हाला कि price सीधे सीधे upside में जा रहा है इसका एक retracement बनता है कुछ यूँ movement हो रहे थे सीधे upside अब यहाँ पर जैसे price इस जगह पर पहुंचा volumes देखे increase हो गया यहाँ पर decrease होने शुरू हो है और price आपका upside की तरफ चला गया तो price में strength हमें देख रही है बट हम जो volumes को दूरू देख रहे हैं तो समाझ चुआ रहा है कि यहाँ पर कुछ-कुछ weakness हमें लग रही है तो कल के session में तो नहीं बट आज हमने देखा कि price ने कल जहाँ पर support लिया था आज भी उसी जगह पर यह रिजेक्ट यहाँ से हमने अपनी trades जिखे volumes कम हो रही है price आपका upside में जा रहा है यह और यहाँ पर बन गया हमारे लिए एक support और कल के session में इस support के नीचे आ करके market ने closing कर दी थे और जैसे ही एक resistance हमें लिए हमने यहाँ से अपनी trades के confirmations ले करके short किया आप यह चीज़ ज्याद रखना NCC तब तक आपको upside का movement नहीं देखागा जब तक यह हमारे 154 के ऊपर नहीं निकल जागा अगर यह कल के session में उपर नहीं निकला न तो यह इसका बन जागा resistance और market यहां से सीधे नीचे की तरफ देखेगा आपको हाला कि इतना बड़ा movement नहीं आएगा लेकिन chances हैं कि price फिर अपने supports को test करने के लिए नीचे की तरफ आ जाए तो एक uptrend market में volumes क्योंगी कम हो रहे हैं यहां पर हमने अपना support find किया short selling का अपना point of action नेका लिए यहां से अपना trade execute किया इसी जगह पर आप सीधे lower time frame पर आजाओ कुछ नहीं करते हूँ यह तो चीज़ है हमने higher time frame पर कर ली आप कुछ नहीं करते हूँ भी सिर्फ lower time frame पर ही आओगा तो यहां पर आपको दिखाई पढ़ेंगे कुछ supports लोज लोज अगें लोज फिर से यह ना प्राइस निकल यहां पर अपने support कर दे नीचे के तरफ निकल गए थी market फिर से देखे क्या हुआ लेवल के नीचे ओपनी और वापस से प्राइस आपका upside के तरफ और यह बना था हमारा कल का support point और प्राइस में हमने क्या किया ना just swing के उपर अपने stop loss लागा करके trade execute कर दिया तो जो target था हो सारा का सारा target हमको आज के session में बिला अब इसमें देखे क्या हो रहा है कि जब जब प्राइस आपका support पर आ रहा है volume इंक्रीज हो रहे है जब जब support पर आ रहा volume इंक्रीज हो रहे है वापस price upside की तरफ चला गया फिर से देखिए यहाँ पर आया और यहाँ पर देखिए volumes increase हुए आपके एक support को heavy volume के साथ में नीची की तरफ गिराए गया और वापस price आपका नीची के दिशान हुए फिर से देखिए volumes आया और price आपका एक resistance पर है जब भी आपके resistance आपके support को test करने के लिए market जाए और वहाँ पर volumes increase हो जाए तो एक तरह से support पर support और resistance पर resistance के confirmations होते हैं अब हम लोग एक काम करते हैं यहाँ से करते हैं exit तो सबसे पहले order book में जाएंगे order book से stop loss order करेंगे cancel position book 2900 चल रहा है 253 252.85 अब यह देखिए live market में यह सारी चीज़े देखिए यह इसका resistance area यहाँ पर पता क्या हो रहा है volumes increase हो रहा है volumes increase होने का यह मतलब नहीं कि price आपका सीधे उपर की तरफ चला जागा particular resistance point पर यह volumes increase हो रहा है यह एक indecision का point बनेगा अगर price ने आपके इन ranges को upside की तरफ निकाल दिया और सिर्फ एक candle की closing से हम लोग यह तै नहीं करते हैं कि price उपर चला गया proper वहाँ पर retest होते है price आपका sustain होता है resistance के breakout या फिस दिशाने रधारित करते हैं कि इस दिशा में जा सकते है market सिधे ऐसे नहीं बहुत सकते है कि इसमें green candles बन रहे है volumes आरे हैं तो price आपका upside की तरफ चला जागा यहीं से हो सकते है कि price आपका फिर नीचे की तरफ आजाए आप देख लिए जगा यह market चल रही ना बिल्कुल एक spike में price आपको उपर नहीं जाएगा volumes आ रहे हैं तो यहाँ पर orders लग रहा है और यह बन सकते हैं आपका resistance point हो सकते हैं यहाँ पर price आपका रुके थोड़ी दिर रुके चलिए issues को हम लोग देखेंगे तुरंट देखें वहाँ से एक red candle बन गई तुरंट एक rejection आपको दिखा अभी देख ली जगा सारी चीज़ें यह सामने ही है जब हम volumes को लेकर के price को लेकर के कोई भी चीज़े आपको discuss कर रहे हैं तो सिर्फ यह मैं समझेगा कि आर्ट और printing बना करके उपर नीचे यह सब करके ज़्यादा तर वीडियो देख लोगे आप जो पहले से uploaded है न सारी चीज़ें लाइव मार्केट में समझ भाएंगे सारी चीज़ें लाइव मार्केट में होंगी अगर कुछ system को strategy है हम आपको बोलना तो वह भी सारी चीज़ें लाइव मार्केट में सब हम trade execute करके दिखाएंगे इसलिए क्योंकि जो भी चीज़ें बोले ना उसके उपर आपको confidence है यह दिखाने के लिए ने कि दोखो सब सही है हम जो बोलने हो सारी चीज़ें नहीं जो भी चीज़ें पढ़ो या जो भी चीज़ें समझो ना उन सब के उपर एक तरह का confidence है confidence होगा तो live market में जाकर कि आप उसको उतनी अच्छी तरह से फिर use कर पाऊगे वरना हमारा बाता देना आपका सुन लेना और अगले दिख मार्केट में जाने के बाद में फिर से loss करना फिर हम लोग एक ही level पर आकर के खड़े होगा न लिया न दिया मार्केट से कुछ हाला कि यही बोलेंगे फिर loss के तो फिर दिया ही है एक तरह से जो भी एक भी point पढ़ो एक भी point समझो तो उसके ओपर confidence होना बड़ा ज़रूरी होता है confident रहो तभी आप फिर last तक अपने stop loss को protect कर पाऊगे otherwise आपने short किया है जब तक red candle बरने तब तक अच्छी बात है एक green candle और तुन अप मार्केट से बाहर बट last में देखते हो कि market ने पूरे दिन आपको downside का movement ही दिखाया है अगर आप थोड़ी दिर रुख जाते हैं तो आपको अच्छा profit दिखता है तो moral of the story जो भी practice करो live market में practice करो जितना ज़रूरी है आपका practice करना है उतना ही ज़रूरी है अपनी practice की हुई चीजों के ऊपर फिर believe करना confidence के साथ बैठे रहना जैसे यहां पर देखे अभी हम रुके होगा है हमें लग रहा ब्रोकर ही बाहर निकालेगा तीन पांसो तीन अटसो हो रहा है फिर चकम होगे लीज़े हजार रुपे तो रंद कम होगा हम रूके हैं अभी हम निकली नहीं है इसके अंदर से इसको एक बाहर रिफ्रेश कर लेते हैं अब ब्रोकर ही बाहर निकालेगा हम अगर हमें एक्जिट भी करना चाहां तो शाद कर नहीं सकते अब और बुक में इस्टॉप लॉस तो कैंसिल कर दिया था स्टॉप लॉस और कैंसिल है पोजिशन बुक 2400 चल रहा है मज़ा अगर एक बड़ी सी केंडल में को नीचे की दरफ देखने को मिले प्रॉफिट्स बढ़ जाएंगे मौनिंग में गलती खर दे हैं हमें या तो यहां से अपना मॉबाइल के उपर लगा देना चाहिए था इलर्ट वगरा कुछ लेकिन वही है जब सारी चीज़े हो गई तो मन में आता है कि यह कर लेते वो कर लेते यह की चीज हो सकती या त दो काम एक साथ अगर टार्गेट मिल जाता है तो यह जो चीज़े हम आपको बता रहे हैं शाहत ना समझा पाते हैं ठीक है कुछ नुकसान है तो कुछ अपने फायदे भी है अभी निकले हैं लोग भाट निकले हैं नहीं निकले हैं रेफश करते हैं 625 और्स निकल के सारे सारे और्स निकल लिए 2525 का प्रॉफिट है हमारे लिए सेडिस्वाइंग है कि जो भी स्टॉप्रस हमने लगा के रखा वो लास्ट तक सेफ रहा है एंड इसके बाद में मार्केट को जो देना है दे तो NCC का प्रॉफिट है 2553 रूपिट है तो अब हम लोग चलते हैं अप जो अभी मापलों के सात हम इसे एक बड़ी सी कैंडल हमारी बनी है छोटी चोटी दोकेंडल के बाहर जो बड़ी सी candle है इस candle के बाहर price की ना तो opening हो ना ही closing हो इसके बाद बनने वाली दो candles की ना ही opening होनी चाहिए ना ही closing होनी चाहिए हाँ movement बाहर की तरफ दिखा सकता है तो इस तरह से आपको कुछ formation दिखेगी मतलब कि wix तो निकल सकती है बड़ी वाली candle के बाहर किसी भी तरह की opening या फिर closing नहीं होगी ये बनता है inner range breakout इसके जो key points होते हैं ये last वीडियो में हमने आपको already बता दी है अब इसमें volume का use देखे कैसे होता है first वाली candle की volume बिल्कोल normal रहती है एक normal volume जाहिए इसके बाद जो दो volumes बनती है दोनों जो candles है इसमें या तो हमारी central वाली candle है इसकी volume जाहिए ज्यादा का मतलब volume breakout और अभी इससे पहले मैं आपको बता था न ब्रिक आउट क्या होता है किसी भी particular time frame पर एक जो बार वाल्यूम बाहर बनती है और उसके अगली जो वाल्यूम बाहर बनती है अगर previous वाल्यूम से ज्यादा की next volume में quantities आ जाते हैं तो यह volume का breakout होता है प्रिवियस जो लास्ट वाल्यूम होती है उसके अगली बनने वाली वाल्यूम से ज्यादा में आ मतलब या अपनी last volume से ज्याद है और वो ज्यादा आप कितनी भी हो सकते बस हमारी last volume बनी है इस से ज्यादा volume होनी चाही है अगर ऐसी है तो यह भी चलेगी और अगर first volume से उन्यकल जाती तो यह भी चलेगा बस last volume से ज्यादा तो यह एक तरह की volume का breakout होता है बाद में बनने वाले दोनों ही Candles की Volumes के Breakout अगर ज़्याद आपको दिख रहे हैं तो फिर यहां से हम लोग मान सकते हैं कि यह formation पूरी strong है अब इसमें करना क्या होता है देखें इस पूरी formation में एक high to high होता है और एक low to low होता है हमारे लिए बहुत impact कर जाता है यह high और यह low point जब तब price आपका इस range में रहेगा यह side way रहता है और जब breakouts होते हैं तो एक healthy breakout आपको देखेंगे क्या करना है क्या breakout पर trades ले लेने हैं नहीं कहीं पर भी अगर आपको यह range mark करके रखे हुए हो और आपको उन ranges के अंदर आपको यह formations दिखाए पड़ती है तो information का use आप उस समय price की reading के लिए करोगे ना कि entry लेने के लिए अगर आपने information की entry लेने के लिए use किया तो फिर आप trap हो जाओ जो भी चीज़ अभी हम बता रहे हैं एक तरह से lower time frame पर आपके price की reading को यह improve कर देगा इसके पिछे की psychology क्या है कि first to normal volume है इसके बाद में एक जो candle हमारी बनती है इ तो third वाली जो candle बन रही है इसमें अगर volumes के breakout हो जाते हैं तो हम लोग क्या मानते हैं कि पहली चीज़ जो होती है वो किसी भी एक range के अंदर volumes के breakout हो रहे हैं बट price नहीं निकल रहा है इसका मतलब कि price में यह वाली जो range हो यह बहुत strong range बन रही है अब इस range का किस तरह से use करन मतलब कि previous candle के नहीं चीज़ की closing हो रही है, volumes अगर increase हो रही है तो यह range बहुत strong range बनती है दूसरा outer range breakout क्या होता है कि first वाली candle आपकी बन गई, information को अगर बहुत अच्छी तरह से समझना है तो last वीडियो को एक बार rewind कर लिज़े उसको जाकर कर देख लिए तो formation बहुत वाली candle है, second वाली candle की closing इसके नीचे होगी और जो third वाली candle बन रही है, इसकी closing आप second वाली candle के नीचे होगी एक चीज़ जो ध्यान रखने वाली है, first वाली candle का color इन दोनों ही candles के opposite होता है, अगर यह दोनों candles आपके red form हो रहे हैं तो first वाली candle green होनी चाहिए, अगर first वाली candle red हैं तो बात की बनी हुई दोनों ही चेंडर साब की ग्रीन होंगी इस तरह से इन दोनों कॉलूम्स में चैंज होगे अब बात आती है वालूम्स की कि हम लोग कैसे यूज करेंगे तो सेम जैसे यहां पर हुआ था वैसे ही यहां पर होता है इस जगह पर दो डिफरेंट चीज दिखाता है और यह आपको range के बार strength शो करती है market जैसे कि first वाली normal volume रहेगी या तो second में volumes के breakout हो जाए और अगर second में नहीं हो पाते है तो फिर third वाली candle में volumes के breakout होनी चाहिए इसके पीछे की psychology यह है कि price ने अपनी first candle को एक heavy volume के साथ break किया है hold किया अगर first candle break नहीं कर पाती हो तो second candle ने break कर दिया second candle के importance इसलिए होते है क्योंकि first वाली candle के नीचे ही हमारी second वाली candle के closing होती है तो एक जो continuation होता है और एक जो stuck price होता है इन दोनों ही price actions में जब आप इन volumes को include कर दोगे तो यह दोनों price actions आपको strong price actions बनेंगे यह power होती है volumes की जिस भ वो एक move कर रहा है वो travel कर रहा है तो यह strong है या वी volumes के थूरू हमें यह पता चलता है I hope कि यह दोनों format आपको clear होगे और अभी बढ़ते हैं लोग तीसरे format पर अब देखिए fake mother candle क्या हो आपका यह resistance है एक move आप देख रहा हो कि price upside के तरफ दिखा रहा है यानि कि आपका resistance त करते हैं इससे एंट्री लेते हैं एंट्री लेने के लिए हम अपने fixed formation का यूज करते हैं और इसके लाव एक-दू formation जिसकी प्रैक्टिस अभी personal level पर मेरी चल रही है तो जब हम उसको देख लेंगे तो फिर उनको भी अपने entries के methods के अंदर include कर लेंगे but mother candle जब हम बात करते पर हमें अपने entries लेनी है और मेरा view है यहाँ पर short selling का इतनी चीज़ क्लियर है आपके पास आपका एक point of action है जो की compulsory होना ही है अगर point of action नहीं है without point of action अप्रेड execute कर रहे हूं चाहे वह future options हो चाहें stocks हो चाहें mcx community कुछ भी हो अगर आप without point of action trade करो तो मतलब बहुत-बड़ रिस्की काम करो ऐसा नहीं किया जाता है एक point पर पहले से मालूम होना चाहिए कि particular hundred rupees, hundred twenty, hundred twenty five एक एरिया है जहां पर हमें जाकर कि अपने trade रखना है trade execute करना है और जब तक वो point of action ना मिले तो उसको खोजने की कोशिश करो उसको search करने की कोशिश करो एक सही point of action जब तक नही यूज करोगे कि आपको मालूम है आपका trend identify है price में upside की movement लेनी है या फिर आपको buy करना है अब यहां पर देखी होता क्या है जैसे ही price आपका resistance पर पहुंचा resistance पर जाने के बाद में इस ने एक mother candle एक form कर दी और price इस mother candle के अंदर travel कर रहा है ठीक है और जैसे ही इस mother candle का low टू price जैसे ही नीचे की तरफ टूटा आपने short कर दिया short कि इसके बाद में market सीधे ऊपर चली गए यह होता है तरह का trap इसे हम लोग कैसे बच सकते है पहले चीज़ तो खुद पर control रखना होगा कि अगर हमने decide किया है कि मैं buying करने तो फिर buying ही करने फिर हम लोग selling नहीं करेंगे और अगर decide कर लिए कि फिर selling करने तो फिर buying नहीं होगा तो सबसे पहली चीज़ इसके अंदर volume का rule किस तरह से करेंगे volume हमें start करते हैं जहां पर आपकी mother candles form हुई है एक जो mother candle बनी है इसके बाद में आपको चाहिए volumes के breakout तो जो बड़ी candle है उसकी volume चोटी होनी चाहिए और जो चोटी candle है baby candle है उसकी volumes ज्याद होनी चाहिए आपकी next इस वाली candle के और इसके बाद में दो या तीन candles जितनी भी बन रही है price पहली condition है price आपका range नहीं छोड़ना चाहिए price आपकी range के बाहर नहीं निकलेगा इस बड़ी सी जो mother candle है mother candle के अंदर ही आपका price रहे और यहाँ पर volumes के जितने breakout आपको मिल जाना उतना ही strong price action या उतना ही strong एक support मिलता ह volumes लगातार increase हो रहें बड़ price आपका level नहीं छोड़ रहा है range नहीं छोड़ रहा है और इस पूरे इस format के दौरान पूरे इस process के दौरान में अगर आपको दिख जाए कि price आपका resistance पर है और resistance पर होते हुए price ने आपका support नीचे की तरफ तोड़ दिया यहाँ और आपको कर नहीं थी बाई और इसने तोड़ दिया support तो आप तुरंट से अपना व्यू नहीं change कर लोगे आपको पता है कि बाई करना तो बाई ही करना है हो सकते हैं नीचे की तरफ रिकाउट दिखाए price आपका नीचे ही गिर जाए वह पूरे दिन ऊपर ही नहीं अगर ऐसा होता है त तो इसको मान करके चलो हो सकता है ठीक है हम नहीं करेंगे लेकिन इसके just opposite आप आओ कि price ने नीचे की तरफ आप closing दिखाई selling नहीं करनी वापवस से अगर price गलती से भी उपर की तरफ गया ना तो यहां पर movements इतने बड़े मिलते हैं कि जो भी आप target रोखो जो भी एक logical target एक दो पासंट का move आपको यहां पर मिलेगा है लेकिन volumes इसमें कर देना इंपलोट तरह से first जो mother candles की कम रहेगी और यह candle की volumes ज्याद रहे ऐसे आप information का यूज करोगे अब outer और inner range breakout के कुछ example आपको दिखाते हैं जैसे कि पहला हम लोग ले रहते हैं 10 बजे के आसपास इसमें आ प्रीवेस केंडल के ऊपर में जाकर के कर देता है closing और यह एक second अपनी जो third candle form होती है second वाली candle के अप में जाकर closing करता है यह बन गया पूरा format volumes और प्राइज दोनों चीज़ें आप आप से मिल गई आप देख लीजे यह जो भी support form करेगी market यह strong support होगा एक proper strong support area बनेगा तो इससे हम लोग क्या करते हैं फिर reading कर सकते हैं कि 9.15 की candle यहां पर form हुई 9.15 के बाद में market ने upside का movement दिखाया सीध है market नीचे के तरफ है और यहां पर भी देखिए volumes increase होगे अगें upside फिर यह lows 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 यहां पर होगे breakout ब्रेकाउट भी low volume के साथ है यहां पर volumes increase होगई मतब अभी जो भी reading होगे आपको करनी है यह सारी आप इस एक line के पास से शुरुआत कर सकते हो जो एक सीरा होता है प्राइस एक्शन का पकड़ने का वह कहां से हम लोग readings कैसे start करेंगे अब इनर रेंज प्रेकाउट के एक्जामपल देखिए जैसे कि भारती एटल भारती यह अपनी formation बनी थी सारी markings को आप delete कर दो जो green candle है यह वाली देखिए यहां पर इस green candle का आप high mark कर लो हाई क्यों mark करना है क्योंकि यहां पर हमें नहीं चाहिए opening और closing उसके बाहर यह चीज़ देखने के लिए हमने high mark किया ठीक है और इसके just आप low पर आजाओ और यह जो second candle second और यह third candle form होई है हमने क्या कहा था यहां पर आपको volumes के breakout देखना होगा तो या तो first या फिर second इन दोनों में से किसी वॉल्यूम का breakout में चाहिए होता है अपनी last candle से तो दस पच्च कर बीस नट पर जो वॉल्यूम आई थी दस पच्चिस पर उससे ज्यादा का volume आई है अब just इस green वाली candle के low mark कर दो आप देख लो कि यह जो area आपका बनेगा ना यह जो support बनेगा क्योंकि इसका just opposite formation कर दोगे हाँ एक चीज और यहां पर हमने आपको एक एक example बताया था कि जैसे first candle आपकी बन रही है green तो दोनों यह बन गए red और इसके just opposite जब आप आप आओगे तो first candle बनेगी red और इसके बात की दोनों candles बनेगी green यहां पर भी देखे same चीज़ है यह तो वह हुआ था यह देखें एक low बन गया और इसका just opposite यह भी inner range breakout है आपका opening और closing सब ranges के अंदर है यहां पर भी और यह देखें volumes के breakout हो गया देखें एक ही चार्ट पर दो-दो formations आपको देखें यह double confirmations होते हैं तो जब आप इन सभी elements को आपस में add कर देते हों जोड़ देते हो तो आपको बहुत strong एक price action देखना हो की मिलता है जिसके आपर हम आगे चल कर कि फिर trade वी अगरा execute करते हैं आज के लिए फिलाल हम लोग वीडियो इंपर close करते हैं तीन formats पता हैं तीनों format का यूज बहुत अच्छी तरह से समझतारी के साथ और फिर सेंबोल रहे हैं यह formations का यूज आप लोग एंट्री के लिए नहीं lower time frame पर price की reading के लिए करोगे अगर एक बार रीडिंग अच्छी होगे तो एंट्री बहुत ब दो महीन आएं बिल्कुल आए किसी का profit अपने बड़ा ओड़ा करोणा में profit देख लिया लाखों में profit देख लिया चले आए आपको भी करना है बरबाद हो जाओगे एक सही वे एक सही process हमें नहीं लग रहा कि आज के टाम में कोई बता जरूरे थी नहीं किसी को बतानी कि क् पड़ेगा कि अगर हम लोग किसी भी एक target की तरफ जा रहे हैं अगर आपको माल लिए price action की field में अच्छा काम करना है price action को समझना है तो उसका सही रास्ता क्या है यह नहीं कि बस आए कुछ भी उठा करके देखने लगए कुछ भी उठा करके trade करने लगए एक सही वे उसका क्या होना चाहिए प्रॉपर वे में पहले price actions को समझो उसको read करो volumes को समझो आप चाहें जितने भी indicator लगा लो चाहें जितने indicator यूज़ करो हमेशा हर indicator lagging indicator होगा हमेशा volumes को leading indicator बोला जायता और volumes से बड़ा को indicator है ही नहीं volumes से कुछ भी नहीं छिप सकता तो जितना हो volumes और price को master करने की कुशिश करो equities में पहले profitable हो जाओ पहले profitable हो जाओ इसके बाद फिर आप दुनिया की किसी field में काम करो आप fail नहीं होगे आप fail हो ही नहीं सकते और अगर ऐसा नहीं करोगे आप jump कर जाओगे किसी भी other segment में जहा अगर lots में काम कर रहे हो ना वहां पर आपका money और risk नहीं हो सकता वह impossible नहीं होगा और फिर वहां पर इतना बड़ा आप loss खाओगे ना सब कुछ चला जाता है फिर हाथ से जो account हो एक बार दो बार नहीं आप 10 बार फिल करोगे अपना account 10 बार वह washout हो जागा एक पैसा नहीं लगा है first step second third fourth इस तरह से अपने steps करो चोटे-चोटे targets रखो बड़े targets मत रखो चोटे-चोटे targets का मतलब हम trading के targets की बात नहीं कर रहे हैं पहले formation एक formation को practice करो inner range की practice करो फिर outer range की practice करो फेक breakout हो गए channel उठा करके देख लो कितनी ही formation समने आपको बता ही कोई भी एक format उठा लो यह भी शायद comment अपने चैनल पर एक दो बार आया है कि इतनी सारी formation बता दीप करें तो क्या करें कोई भी एक उठा लो जरूरी नहीं है कि आप सारी formation को उठा करके सब यूज करो एक-एक formation के उपर हमारी एक-एक-दो-दो साल की practice है तब जाकर कि कोई formation आपको साथ शेयर करें ऐसा नहीं कि उधर से कहीं समको पता चलिका हमने फौरान आपको बता दिया खुद भी नहीं जान रहा है कैसे होगा लेकिन बस हमने बता दिया आज के वीडियों हम लोग यह पर close करते है I hope कि सा goodbye and we will meet again